हेलो दोस्तों, जय हिंद। मैं Nandlal Vishwakarma, Nandlal study research centre फिर से आपका स्वागत करता हूं। श्रीमान जैसे कि आपसे जानते हैं, आज अब एक नई भर्ती के बारे में बात करते हैं। वो भर्ती क्या रहेगा, आईबीपीएस यानी क्लर्क में जो एक्स ट्वेल्व लेवल की भर्ती जो 2022 में निकल गई है उसके बारे में पूरा डिटेल समझने वाले। टोटल पोस्ट आपको पता है 6000 प्लस यानी कि 6035 पोस्ट निकल गई है। उसके बारे में पूरी सिलेबस क्या है, एज क्राइटेरिया क्या है, इसकी मान मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, क्या मैं बारहवीं पास हूँ या फिर आईटीआई हूँ, डिप्लोमा हूँ, क्या मैं इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता हूँ, इसका सिलेबस क्या रहेगा, टाइमिंग क्या रहेगी, निगेटिव मार्क रहेगा या नहीं रहेगा, या फिर ओबीसी में कितना छूट है या फिर अलग अलग एज के कितना छूट है, पूरा डिटेल समझने वाले लास्ट तक पूरा देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं दोस्त तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही स्टेट लेवल या फिर सेंट्रल लेवल सारी गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन दी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्त। यहाँ ध्यान दीजिएगा, मैं बात करता हूँ IBPS Clerk 2022 भर्ती के बारे में। क्लियर हुआ? इस पर टोटल पोस्ट जो निकल के आई है 6035 पोस्ट निकल के आई है। इसकी मैं अप्लाई डेट की मैं बात करूँ दोस्त, 1 जुलाई से लेकर 22 जुलाई, मतलब सॉरी 1 जुलाई से लेकर 21 जुलाई 2022 तक इसका अप्लाई डेट लास्ट डेट रहने वाला है। तो आपको लगभग लगभग 7 दिन पहले, एक वीक पहले फॉर्म को अप्लाई कर देना है। ठीक है भाई दोस्त, चलिए यहाँ पे देखते हैं अप्लाई फीस, मतलब एप्लीकेशन जो फीस इसका रहने वाला है, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस है तो आपके लिए आठ सौ पचास रुपये पे करना पड़ेगा ऑनलाइन। ये आपको ऑफलाइन नहीं है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन है या फिर ऑनलाइन भी फॉर्म को अप्लाई किया जाएगा। ठीक है भाई, देखिए एससी और एसटी और पीएच यानी कि फिजिकल हैंडीकैप विकलांग कैंडिडेट के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये पे करने पड़ेंगे इस फॉर्म के लिए। क्लियर हुआ? चलिए एज क्राइटेरिया को ध्यान से देखिएगा दोस्त। एज क्राइटेरिया में क्या है, एज तो सिंपल है, 20 से लेकर 28 वर्ष आपको मिनिमम एज होनी चाहिए। लेकिन इसमें क्या है, और जो एज की जो गणना की जाएगी 1/7/2022, यानी कि 1 जुलाई 2022 तक आपका एज 20 मिनिमम 20 हो जाना चाहिए। लास्ट 1/7/2022 तक आपको 28 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। उम्मीद करता हूं समझ में आया। इसका रेंज में बताऊंगा कितना से लेकर कितना बीच। देखिएगा एज रिलैक्सेशन यानी कि आयु में कितना छूट रहने वाला है। ओबीसी कैंडिडेट अगर आप हैं तो 3 वर्ष का छूट रहने वाला है। अगर एससी और एसटी कैंडिडेट हैं तो आपके लिए 5 वर्ष का छूट रहने वाला है। यानी कि मैं सिंपल ये कह सकता हूं कि ओबीसी के लिए 20 से लेकर 28 से 3 कितना होता है, 31 होता है। तो ओबीसी 20 से लेकर 31 वर्ष तक कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर हुआ? अब देखिए, अब इसमें क्या है, अगर एस सी एस टी है तो अट्ठाईस पांच तैंतीस, बीस से लेकर तैंतीस वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को। देखिएगा एज की जो पीरियड है, टाइमिंग क्या है, ये केवल 20 से लेकर 28 वालों के लिए, जनरल कैंडिडेट के लिए, उसके हिसाब से आप काउंट कर लीजिए। देखिए 2/7/1994 से लेकर 1 जुलाई 2022 यानी कि एक सात दो हजार बाईस, दो हजार, सन दो हजार दो के बीच में अगर जिन कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ है, इनके बीच में डेट ऑफ गेट का कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ है तो जनरल कैंडिडेट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब मान लीजिए रहेगी बात ओबीसी के लिए 3 साल का छूट है तो इसमें कम कर लो चौरानवे तीन इक्यानवे, यानी कि ये दो सात उन्नीस सौ चौरा इक्यानवे से लेकर दो एक सात दो हजार दो के बीच में जिन कैंडिडेट का फॉर्म है वो ओबीसी के लिए कर सकते हैं। एस सी एस टी के लिए 5 साल और कम कर लो, यहाँ पे आप कर लो नवासी कर लो, ठीक है, नवासी नब्बे, हाँ ठीक है, नवासी कर लो, दो सात उन्नीस सौ नवासी, तो कुछ इस प्रकार का है, आप अनुमान लगा सकते हैं इसके अनुसार। वही कमेंट हो तो कमेंट कर सकते हैं आप लिख, ठीक है। एलिजिबिलिटी योग्यता बात कर लीजिए, इसमें ग्रेजुएशन आपको पास होना चाहिए मिनिमम, ठीक है भाई। उसके साथ अगर आप अपेयरिंग है, मान लीजिए सपोज बहुत से कैंडिडेट सर इस बार ग्रेजुएशन मेरा अपेयरिंग चल रहा है, यानी कि अभी लास्ट एग्जाम दे दिया, अभी रिजल्ट आ, आ गया है लेकिन उसका मार्कशीट नहीं मिला, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन वो कितने इक्कीस सात दो हज़ार बाईस तक अगर आपका मार्कशीट वगैरह आ जा रहा है तब तो इस फॉर्म को आप अप्लाई आराम से अप्लाई कर सकते हैं अपेयरिंग चाहते। उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा। यहाँ देखिएगा, आपको मैं आपको पहले बता दूं सिलेक्शन प्रोसेस में क्या है, इसका दो रिटन एग्जामिनेशन होते हैं, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन का सिलेबस क्या है देखिएगा, देखिए, और आपको एग्जामिनेशन भी बहुत जल्दी करा दिया जाएगा। प्री वाला जो एग्जाम है, ये प्री वाला, ये लगभग लगभग सितंबर के मंथ में आपको सितंबर मंथ 2022 में करा दीजिएगा। और वही ये मेन का मैं बात करूं तो ये तुरंत सितंबर अक्टूबर, ये अक्टूबर तक भी इसको फाइनल करा देना है। लास्ट में आपका ज्वाइनिंग भी इसका दे रखा है नोटिफिकेशन में कि आपका अप्रैल, ठीक है, देखिएगा अप्रैल 2023 तक आपका ये लगभग लगभग पूरी ज्वाइनिंग अलॉट कर देना, फाइनल कर देना। खैर इसके देखिएगा, देखिए प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन की एग्जाम वन एग्जाम टू होगा, तो जो प्रीलिमिनरी एग्जाम टेस्ट होगा उसके लिए मैं आपको बात करूं, इंग्लिश के 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो कि 20 मिनट टाइमिंग रहेगा। क्लियर हुआ? देखिएगा न्यूमेरिकल एबिलिटी से 35 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक, जो कि 20 मिनट का टाइमिंग रहेगा, और रीजनिंग से भी क्वेश्चन 35 क्वेश्चन रहेंगे जो कि 20 मिनट का टाइमिंग रहेगा। मानी कि मैं सिंपल सिंपल ये कह सकता हूँ कि 100 प्रश्न रहेंगे, 100 मार्क का, यानी कि 100 प्रश्न रहेंगे और 100 अंक का रहेगा। बाकी टाइमिंग जो रहेगा टोटल 60 मिनट का टाइमिंग रहेगा। बात करते हैं यहाँ पे 0.25 का निगेटिव मार्क रहने वाला है दोनों एग्जामिनेशन में, यानी कि मैं ये कह सकता हूँ वन बाई फोर का, चार अगर आप गलत कर रहे हो तो एक क्वेश्चन सही वाला भी काट लिया जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए देखिएगा यहाँ पे मेन एग्जामिनेशन, उसके बाद से आपका मेरिट बनेगा, मेरिट केवल पास रहेगा भाई अब मेन एग्जामिनेशन में जाने के लिए। क्लियर हुआ? मेरिट उसके बाद से मेन एग्जामिनेशन जब आप जाओगे तो उसके लिए क्या फाइनेंशियल एबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फाइनेंशियल से रिलेटेड, ठीक है भाई, क्योंकि क्लर्क का जॉब है तो आपको पता ही है, तो इससे रिलेटेड 50 क्वेश्चन रहेंगे और 35 मिनट का टाइमिंग रहेगा। सेम इंग्लिश से भी क्वेश्चन आपको 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसके बाद से 35 मिनट के इसमें भी टाइमिंग रहेगा। और देखिएगा रीजनिंग और कंप्यूटर से रिलेटेड 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 45 मिनट टाइमिंग रहेगा। क्लियर हुआ? देखिए क्वांटिटी एबिलिटी से 50 क्वेश्चन पूछ दिए जाएंगे जो कि 45 मिनट टाइम रहेगा। यानी कि मैं टोटल क्वेश्चन काउंट करूं तो 190 प्रश्न होंगे और 200 अंक का होगा, बाकी one point two, one point मतलब फोर यानी कि two point two five negative mark रहने वाला है और 160 मिनट में आपको डन करना है। कितना? 190 प्रश्न, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ मेन पॉइंट पे जो कि कमेंट है। कमेंट क्या है सर, क्या बारहवीं पास या फिर आईटीआई डिप्लोमा क्या अप्लाई कर सकते हैं? देखिए बारहवीं पास के लिए सिंपल बना कर रखा है इसमें, या फिर आईटीआई और डिप्लोमा, इसमें डायरेक्ट बात की ग्रेजुएशन एनी सब्जेक्ट, यानी कोई भी, जैसे बीएससी हो या फिर आर्ट्स हो या फिर कॉमर्स हो, मतलब ग्रेजुएशन फाइनल हो जानी चाहिए आपको, ठीक है। तो ये अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आपको आप ध्यान दे सकते हैं, ठीक है भाई, क्योंकि इसमें सिंपल दे रखा है, कोई अलग से क्राइटेरिया नहीं है कि आईटीआई वाले भी अलग रखें या फिर डिप्लोमा वाले कर सकते हैं या फिर बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं। बारहवीं पास तो ऐसे नहीं कर सकते, तो बहुत से कैंडिडेट आएंगे, कमेंट देखने को मिलते हैं, इसलिए मैंने पहले बता दिया आपको। देखिएगा दूसरा नंबर क्या है, एग्जाम सेंटर कहाँ होगा? एग्जाम सेंटर देखिए दोस्त, अलग अलग आपके हिसाब से, जैसे आप उत्तर प्रदेश स्टेट को, तो उत्तर प्रदेश स्टेट में एक जगह है, जैसे गोरखपुर हो गया, लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया, इन सभी जगहों में अलग अलग, या फिर उत्तराखंड हो गए तो देहरादून मेन मेन सिटी में आपको ऑटोमेटिक एग्जाम सिटी सेंटर तीन चूज करने को आएंगे जब आप फॉर्म अप्लाई करोगे तो, तो आप आराम से तीन चूज कर सकते हो, उसमें से जो आपका पहला क्राइटेरिया आ जाएगा उसका हो जाएगा। ठीक है भाई, तो घबराने की जरूरत नहीं है। उसके बाद से क्वेश्चन एक है, मेल या फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। देखिए मेल और फीमेल के लिए अभी अ, कोई ऐसे क्राइटेरिया अलग से नहीं रहेगा कि फीमेल अप्लाई नहीं करेंगे या फिर मेल अप्लाई नहीं करेंगे, आप दोनों आराम से अप्लाई करें, बढ़ चढ़ के हिस्सा ले। काफ़ी काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, छः हज़ार पैंतीस पोस्ट रहने वाला है। ठीक है दोस्त, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। बाकी कोई क्वेरी हो या फिर कोई कमेंट हो तो आप कमेंट बॉक्स में आराम से इसका दे सकते हैं क्वेश्चन, बाकी हम इसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा, वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।